आज की वीडियो में हम लोग डीटेल में डिसकुस करेंगे इस टॉपिक को पूरी तरह से समझने के लिए सबसे पहले हम इसका historical background देखेंगे जिससे हमें ये clear होगा कि indigo revolt क्यों हुआ था और फिर देखेंगे कि revolt की दौरान क्या-क्या हुआ और अंत में हम इस revolt का outcome देखेंगे तो शुरुआत करते हैं historical background से बात 1750 की है जब British East India Company इंडिया में मात्रिक trading company थी उस समय British East India Company ने पहली बार इंडिया में indigo plantation की शुरुआत की थी ये शुरुआत बेंगौल से हुई थी ये इंडियो जो है ये बिसिकली डाई बनाने की काम में आती है और ये और कुछ नहीं बिसिकली नील है जिसे कपड़े रंगनी के लिए नेचुरल डाई की तरह इस्तमाल किया जाता था British East India Company इंडिया फार्मर्स से इंडियो plantation करवाती थी और उसे ले जाकर चाइना, UK और यूरोप की मार्केट्स में अच्छे दामों पर बेचा करती थी हलाकि इंडियन फार्मर्स इंडियो कल्टिवेशन का अपोज कर रहे थे प्रॉलम ये थी कि इंडियो plantation के लिए बाकी क्रॉप्स की अपेक्षा में ज्यादा पानी लगता था और इसके अलावा जमीन की उपजाओ शमता भी कम होती थी यानि स्वाइल जो है वो infertile हो जाती थी इसलिए peasants की रूची थी rice जैसी high paying crops उगाने में तो जो European planters थे उन्होंने peasants को बहलाने फुसलाने के लिए advance पैसे देने शुरू की है और इसके बदले peasants से कुछ contract sign कर वा लिये और एक बार जो peasants ने contract sign कर दिया उसके बाद शुरू होता था peasants का exploitation planters को किसी भी हाल में indigo चाहिए था और अगर peasants आनागानी करते थे तो planters कई तरह के हतकंडे अपनाते थे उनके बच्चों को kidnap कर ले थे घर के किसी सदस्चे को उठवा ले थे उन्हें मारते पीटते थे इस तरह की बहुत सारी चीजे हो रही थी और peasants बिचारे कब तक सहते 1859 में उनका गुस्सा फूट पड़ा और बेंगॉल के नदिया डिस्टिक में दिगंबर बिस्वास और बिश्नु बिस्वास के नित्रुत में peasants ने इंडिगो उगाने से पूरी तरह से मना कर दिया और इस तरह इंडिगो रिवाल्ट की शुरुवात हो गई planters ने इस movement को तोड़ने की कोशिश की बट peasants अब एक जुट हो चुके थे उन्होंने भी planters के attack को counter करने के लिए तैयारी कर रखी थी दीरे दीरे उन्हें ये समझ में आने लगा कि अगर उन्हें ये लड़ाई जीतनी है तो ये लड़ाई कोर्ट में लड़नी होगी और इसके लिए सामने आई Bengal की educated class भी जिसने इन indigo cultivators को support किया ना सिर्फ legal battles में भलकि उन्होंने लोगों में awareness बढ़ाने के लिए mass meetings करनी शुरू की newspaper campaigns चलाए और यहीं वो समय था जब दीन बंधू मित्रा ने peasants की situation को depict करने के लिए एक play लिखा नील दरपन इस play का impact बहुत ही widespread था और आप इसका impact इस बात से भी समझ सकते हो कि British सरकार को इस play को ban करना पड़ा था तो government ने peasants की grievances को address करने के लिए एक indigo commission बनाया और इस commission की recommendation के base पर November 1860 में British सरकार ने एक notification issue किया उन्होंने अपने इस notification में कहा कि peasants से indigo उगाने की किसी भी दरा की जबरस्ति ना की जाये इस तरह indigo revolt कामियाब रहा बट planters पहले से ही शायद समझ चुके थे और उन्होंने indigo की जो factories थी उनको close करना पहले ही शुरू कर दिया था और 1860 के December तक तो Bengal में indigo cultivation पूरी तरह से खदम होई चुका था तो ये था indigo revolt हलो फैंट्स आज की वीडियो में हम एक और peasant movement को discuss करेंगे जिसका नाम है pubna revolt जिसमें हम pubna agrarian league के बारे में भी बात करेंगे ये जो pubna revolts थे ये kind of series of reports थे जो कि 1870s और 1880s में हुए थे हुआ क्या कि British government ने 1859 में rent act of 1859 पास किया था जिसे act ex of 1859 भी कहा जाता है ये एक landmark legislation था क्योंकि peasants के rights related ये पहला act था जिसे British government ने पास किया था इस act में ये कहा गया था कि अगर कोई भी किसान 12 सालों तक land पर cultivation कर रहा है और हर साल सरकार को लगान भी पे कर रहा है तो उस land की ownership उस किसान को मिल जाएगी यानि अब बस 12 सालों की बात थी 12 साल कल्टिविशन करो लगान पे करो और जमीन अपनी बना लो किसान इस बात से खुश दे बट प्रॉलम ये थी कि जमीदारों को ये बात बिलकुल अच्छी नहीं लग रही थी उन्हें कैसे भी करके किसानों को जमीन के ओनर बनने से रोक न था उनकी कोशिश बस इतनी थी कि कैसे भी करके कोई भी किसान एक जमीन पर 12 साल कम्प्लीट ना कर पाए इसके लिए उन्होंने कई सारे हटकंडे अपना है लगान को 6-7 गुना तक बढ़ा दिया ताकि किसान जो है वो मजबूरी में जमीन छोड़ दे और किसी दूसरी जमीन पे जाकर कल्टिवेशन करना शुरू कर दे जहां पर रेंड थोड़ा कम हो और इतने पर भी अगर किसान नहीं मानते तो उन्हें forcefully evict भी किया जाने लगा जिस लेंड पर वो कल्टिवेशन कर रहे थे उन्हें वहां से बेधखल कर दिया गया उन्हें परेशान करने के लिए उनकी गाहे भैस, फसलों को भी उनसे हतिया लिया गया ताकि डर या मजबूरी के कारण वो जमीनदारों की बात महल ले और इतने पर भी जमीनदार नहीं रुक रहे थे वो उन्हें और ज्यादा प्रताडने के लिए उनके उपर court cases डालने लग गए इससे निबटने के लिए पबना district के यूसुफ जाई परगना में किसानों ने मिलकर एक लीग बनाई जिसका नाम था पबना एग्रेरियन लीग पबना जो है वो आज की रिट में बंगला देश का पार्ट है पबना एग्रेरियन लीग ने किया कि लॉयर्स की मदद से जमीनदारों के इलिगली बढ़ाय हुए रेंट देने से मना कर दिया और जमीनदारों को कोर्ट में भी चैलेंज किया ये जो पबना एग्रेरियन लीग का जो इस्टरगल था ये धीरे धीरे पूरे पबना और बाद में इस्ट बंगल के दूसरे डिस्टिक्स में भी फैल गया ये struggle पूरी तरह से एक legal struggle था अगर एक दो छोटी मोडी घड़नाओं को छोड़ दिया जाए तो इस struggle में बंकिम चंद शेटर जी और आरसी दद जैसे इंडियन इंटलेक्चुल्स ने भी किसानों को सपोर्ट किया और सुरेण नाद बेनर जी की नेतरत में इंडियन एसोशेशन भी किसानों की मदद के लिए आगे हाई नतीजा ये निकला कि 1880 में गौवर्मेंट को रेंट लॉग कमिशन अपॉइंट करना पड़ा जिसका अबजेक्टिव था कि एक ऐसा टेंडियन सी बिल बनाये जाए जो रेंट एक्ट ऑफ 1859 की कम्यों को दूर कर सके और इस कमिशन की रिपोर्ट के बेस पर 1885 में बंगाल टेंडियन सी एक्ट पास हुआ इस एक्ट में कहा गया कि किसी भी किसान को उसकी जमीन से सिविल कोर्ट के ओर्डर के बाद ही इविट किया जा सकता है अब्यस सी बात है कि ये बात जमीनदारों के पक्ष में तो बिलकुल भी नहीं थी और ऐसा हो पाया पबना एग्रेरियन लीग के एफ़र्स के बाद हलो फेंट्स आज की वीडियो में हम लोग डीटेल में डिसकस करेंगे modern history का एक बहुत ही important topic जिसका नाम है the किसान सभा मूवमेंट किसान सभा मूवमेंट एक present मूवमेंट था जो शुरू हुआ था 1918 में और दो ही सालों के बाद यानि 1921 में ये decline हो गया सबसे पहले देखते हैं कि ये किसान सभा मूवमेंट शुरू कहां हुआ था ये देखे मैप ये जो रीजन है ये है United Provinces United Provinces लगब वही एरिया है जो आज की डेट में उत्तरप्रदेश है उस समय इसे United Provinces कहा जाता था और United Provinces के इस रीजन को कहा जाता था अवद और ये जो किसान सभा मूवमेंट है ये United Provinces के अवद रीजन में ही हुआ था और ये जो किसान सभा मूवमेंट है ये इसलिए हुआ था क्योंकि UP के जो किसान थे उनकी कंडिशन बहुत ही दिन पर दिन खराब होती जा रहे थी और उनकी इस miserable condition के लिए responsible थी British सरकार की policies और अवद के तालुगदार्स सबसे पहले देखते हैं कि British सरकार की कौन सी policies इसके जिम्मिदार थी देखो हुआ क्या कि 1858 में British East India Company की सभी political powers British Crown को transfer हो गई और इसके बाद British government की लगातार यही कोशिश रही कि कैसे भी करके जो land से मिलने वाला revenue है उसको बढ़ाते जाओं ये देखें 1858 में British सरकार ने इंडिया से जो total land revenue generate किया था वो था 15 million pounds 1901 में 1901 में land revenue बढ़कर हो गया 17.5 million pounds और 1912 तक यही land revenue बढ़कर 20 million pounds तक पहुँच गया था यानि land revenue में लगातार बढ़ोतरी हो रही थी और यह जो land revenue है यह कौन पे कर रहा था बिचारे किसान अब यह गलत इसलिए भी है क्योंकि agriculture से related कोई developments नहीं हुए थे कोई irrigation से related improvements नहीं हुए थे कोई नई technology भी किसानों तक नहीं पहुची थी तो फिर आप किस तरह expect कर सकते हो कि वही किसान उसी जमीन से हर बार ज़्यादा लगान दे यह हो गई एक बात और दूसी तरफ बिटेन जो है वो first world war में भी कूद पढ़ा था इससे जो food prices और रोजमरा की जो चीजे थी उनके दाम भी काफी बढ़ गए थे किसानों की हालत बद से बदतर हो चुकी थी बड़ किसानों की परिशाने यहाँ पर भी खदम नहीं होती है बिटिश गवर्मेंट ने अवत के तालुकदार को हद से ज्यादा powers दे रखे थी क्योंकि यह तालुकदार ही थे जो इन किसानों से लगान वसूलते थे तो बिटिश गवर्मेंट की शर्थ बस इतने सी थी कि कैसे भी करकर लगान वसूलो उसके लिए चाहे किसानों को डराओ धमकाओ, मारो या पीटो यह जो तालुकदार थे, यह बाद बाद पर किसानों को धमकाते रहते थे कि उन्हें उनकी जमीन से बेदखल कर देंगे बेदखल मतलब उन्हें उनकी जमीन जहां पर वो काम कर रहे हैं, उससे इवेक्ट कर दिया जाएगा, निकाल दिया जाएगा किसानों को हर साल दुबारे से जमीनों पर काम करने के लिए रेन्यूवल फीज देनी होती थी जिसे नजराना कहा जाता था इसके अलबा तालुकदार जो है वो record rates से ज्यादा लगान वसूलते थे Basically British government ने तालुकदार को उनकी जमीनों के जो rates हैं वो पहले से बता की दिये होते थे उन्हीं rates पर उन्हें tax collection करना होता था जिसमें कुछ हिस्सा तालुकदार को मिलता था और बागी का हिस्सा गवर्मेंट को जाता था बट ये तालुकदार इन recorded rates से भी ज्यादा tax वसूलते थे जिसके बारे में बिटिश गवर्मेंट को भी नी पता होता था इसके लावा ये लोग और भी बहुत सारी illegal वसूली के आगरते थे जैसे कि अगर तालुकदार के घर में बच्चा हुआ है तो इन्हें गिफ्ट देना होता था तालुकदार के यहाँ पर शादी है कोई मर गया है हर occasions पर किसानों का अपना contribution देना होता था किसानों की इन्होंने बहुत ही बुरी हलत कर दी थी और कोई भी नहीं था जो इनकी बात सुने इनफेट Congress भी गांधी जी के आने से पहले Peasants को साथ में लेकर नहीं चल रही थी बट फिर September 1916 में Annie Bassett ने Home Rule League इस्टबिश की और उनका उदेश यह था कि वो ज्यादे से ज्यादे लोगों को Home Rule League के आइडियल्स के बारे में बताए लोगों को politically aware करे इसलिए Home Rule League के जो एक्टिविस्ट थे वो गाउं गाउं जाकर किसान सभा करते थे इन सभाओं में बहुत सारी भीड़ी खटा होती थी सब लोग जब मिलते थो आपस में discuss करते थे कि उनकी क्या-क्या परिशानी है तो सब लोगों को एक बात समझ में आ गई और उस समय Home Rule League से जुड़े हुए थे गौरी शंकर मिश्रा और इंदर नारयन दिवेदी के अलावा जिंगुरी सिंग, दुरुपाल सिंग और बाबा राम चंदर भी युनाइटिड प्रोविंस किसान सभा के बड़े लीडर थे जून 1919 तक युनाइटिड प्रोविंस के अंदर इन्होंने 450 ब्रांचिस खोल ली थी और ये लोग बड़ी मातरा में कॉंग्रेस के 1919 अमरित सर सेशन में भी शामिल हुए थे अब इनको ऐसा लग रहा था कि हाँ अब ये लोग मेन स्ट्रिम में आ रहे हैं कॉंग्रेस इनके साथ है और अब तालुकदार और जमीनदार उससे इनका चंगुल छूट जाएगा सब सही चला था बड़ इसी बीच 5 सेप्टेंबर 1920 को गांधी जी ने नॉन कोपरेशन मूव्मेंट लॉंच कर दिया ये एक non-volunt movement था और गांधी जी चाहते थे कि किसान भी इस movement में participate करें बट non-corporation movement के objectives में किसानों की परेशानियों को पूरी तरह से ignore कर दिया गया था इससे क्या हुआ कि United Province किसान सभा में दो good बन गए एक good का मानना था कि हमें national movement के चक्कर में नहीं बढ़ना चाहिए अपने local issues पे काम करते हैं high rent, illegal taxes, eviction के खिलाफ हम लोग एक मुहीम चेरते हैं non-corporation movement गांधी जी को अलग से लड़ने दो जबकि United Province किसान सभा के दूसरे good का मानना ये था कि गांधी जी जो कर रहे हैं वही सही है उनके पीछे पीछे चलते रहते हैं कहीं न कहीं तो पहुँची जाएंगे अब ये दो good बन चुके थे और इसलिए United Provinces किसान सभा से कुछ लोग अलग हो गए और October 1920 में इन्होंने अपनी अलग organization बना ली अवद किसान सभा अवद किसान सभा ने लोगों को तयार किया कि वो बेधकली land की cultivation करने से मना कर दे कहने का मतलब कि अगर किसी किसान को उसकी जमीन से बेधकल कर दिया गया है तो उस land पर तालुकदार अगर किसी और को आपउइंट करता है किसानी करने के लिए तो वो किसान इस बेधकली land पर काम करने से बिलकुल मना कर दे और कोई भी किसान बिना payment के काम तो बिलकुल बिना करे यानि हारी और मेकारी बिलकुल नहीं चलेगी और जो इन बातों को नहीं मानेगा समझ लो society से उसको boycott किया जाएगा वैसे देखा जाए तो अच्छा तरीका था बट movement शुरू करना एक बात होती है और उसको समालना एक अलगी लेवल का game है तो January 1921 आते आते इन लोगों की काम की तरीके बदल गए और इन लोगों ने बाजारों को घरों को और गुदामों को लूटना शुरू कर दिया अब ऐसा काम करेंगे तो पुलिस के साथ जड़ब भी होगी और ये सब खासकर हो रहा था यूपी के बरेली, फैज़बाद और सुल्तान पुरे रियाज में अब अगर आप वोलेंस पोतर आओगे तो बिडिश गवर्मेंट को तो इस टेक्शन लेना ही था तो पुलिस ने जब तुड़ाई करनी शुरू की तो आधे किसान भाग गए और इसके अलावा बिडिश गवर्मेंट ने अवद रेंड अमेंडमेंट एक भी पास किया था जिससे पीजेंट्स को कुछ राहत मिली थी तो बचे कुछे जो किसान थे वो इस राहत को देखके शान्त हो गए और मुवमेंट से साइड हो गए और इस तरह ये मुवमेंट कुछ ही समय में पूरी तरह से शान्त हो गया हलो फेंट्स आज की वीडियो में हम लोग डीटेल में डिसकस करेंगे modern history का एक बहुत ही important topic जिसका नाम है एका मुवमेंट एका मुवमेंट एक पीजन्ड मुवमेंट था जो साल 1921 के आखरी के कुछ महीनों में शुरूआ था और मात्र 5-6 महीने के बाद यानि मार्च 1922 तक ये मुवमेंट डिकलाइन हो गया था एका मुवमेंट को समझने के लिए हमें किसान सबा मुवमेंट के बारे में पता होना चाहिए जिसे हमने पिछली वीडियो में अलड़ी डिसकस किया था बट फिर भी इस वीडियो में हम किसान सबा मुवमेंट को क्विकली रिवाइस करेंगे हमने देखा था कि नॉन कॉपरेशन मुवमेंट के अबजिक्टिव में किसानों की समस्याओ को पूरी तरह से इग्नोर कर दिया गया था जिसके वज़ा से United Provinces किसान सबा के मेंबर्स दो गुठों में बट गए थे एक गुड जो है वो नॉन कॉपरेशन मुवमेंट के फिवर में था और दूसरा गुड चाहता था कि नॉन कॉपरेशन मुवमेंट को छोड़ो और अपने लोकल इशूस पर ध्यान दो और इस ये भी देखा था कि अवद किसान सबा को बहुत ही बूटली हैंडल किया था और इस बूटल रिप्रेशन के डर से कुछ लोग मुवमेंट से हट गए थे और इसके तुरंत बात जब बिडिश गवर्मेंट ने अवद रेंट अमेंडमेंट अक्ट पास किया तो इसकी वज रहे तो जनवरी 1921 तक अवद किसान सबाब पूरी तरसे डिकलाइन हो गया था बट देखने वाली बात ये है कि इस अवद रेंट अमेंडमेंट अक्ट में ऐसा क्या था जिससे बिडिश गवर्मेंट ने काफी सारे पीजेंट को खुश कर दिया एक्चुली हुआ क्या थ कि इस अमेंडमेंट अक्ट में गवर्मेंट ने नजराना यानि रेंवल फीज पर पूरी तरसे बैन लगा दिया था और हमने पिछली वीडियो में देखा था कि किसानों की तीन बड़ी समस्याओं में से नजराना एक बड़ी प्रॉलम थी तो किसान इस बात से खुश थे कि अब उन्हें नजराना यानि रेंवल फीज नहीं देनी पड़ेगी तो ये तो बात होई जनवरी 1921 तक की बड़ साल 1921 खतम होते होते किसानों में नराजगी फिर से बढ़ने लगी और उनकी तीन समस्याओं थी हाई रेंट्स थेकेदारों द्वारा उनका सोशन और प् से उनके एरियाज की जमीनों के रेंट जो है वो पहले से ही तैग करके रखे होए थे उन्हें उसी रेट पर टेक्स कलेक्शन करना होता जिसमें कुछ हिस्सा तालुकदार को मिलता था और बाकी का बड़ा हिस्सा बिडिश गवर्मेंट को जाता था बड़ तालुकदार ज हो सकता है कि नजराना क्योंकि कैंसल हो गया था तो वो लोग यहां से कंपेंसेट करने की कोशिश कर रहे होंगे इसके अलावा तालुकदारों ने अपने अंडर में ठेकेदार रखे होए थे जो किसानों से लगान वसूलते थे और यह ठेकेदार निहायती बत्तमीज होते यह किसानों को बहुत ही परिशान करते थे और किसानों की तीसरी परिशानी ती practice of share rent इसे हिंदी में कहते हैं बटाई और यहां क्या होताथ कि लेंड़ोड जो है वो अपनी जमीने कल्टिवेशन के लिए किसानों को देते थे तो यहां पर दो चीज़े फिक्स हो गई लें फिर इस cultivation का जो outcome होता था उसमें भी इन दोनों का share होता था इसी के साथ साथ British government को जो लगान देना होता था उसमें भी landlord और किसान का share होता था और ये सब mutually decide होता था कि किसको कितना share मिलेगा और इसी को कहते थे बटाई बड़ ये जो share rent की practice थी इसमें ultimately किसान ही पिसता था और और इस तरह की जो deal होती हैं जिसमें दो लोग share कर रहे होते हैं उसमें आम दोर पर जो कमजोर होता है बिचारा वही मारा जाता है और यहां पर भी वही हो रहा था तो यह तो हो गए एका moment के causes अब हम लोग बात कर लेते हैं कि यह moment कहां पर हुआ था तो यह moment हुआ था अव किसान सभागी जो इंडियन नेशनल कॉंग्रेस के साथ मिलकर नॉन कोपरेशन मुवमेंट और खिलाफत मुवमेंट में कैंपेन कर रहे थे इन्होंने कॉंग्रेस के लीडर्स को बताया कि भाई हमारे लोग जो है वो परिशान है जमीनदार जो है वो रिकॉर्ड रेट से क्योंकि तालुकदार हो या ठेकेदार किसानों का सोशन इसी लिए हो रहा है क्योंकि ये लोग एकजुट नहीं है तो किसान सभा और कॉंग्रेस के एक्टिविस्ट ने किसानों को एकजुट करने के लिए जगा जगा पर मीटिंग्स करनी शुरू की इन मीटिंग्स को कहा प्रूफ होगा और बिडिस सरकार जो है वो जमीनदार और तालूगदार को पकड़ेगी। लोगों ने कहा ये बात तो सही है। लोगों ने ऐसा करना शुरू कर दिया। और इस तरह शुरू हुआ एका मुवमेंट। ये 1921 के नवंबर दिसंबर के महीने में शुरू हुआ था बढ़ अब दिकत यहा रहे थी कि यह बिचारे किसान जो है वो ठेकेदार से रसीध बाद में मांते थे, ठेकेदार इनके कान पे थपड़े रसीध कर देता था. किसान जो है वो ठेकेदारों के सामने कमजोर पढ़ रहे थे तो किसानों को मस्बूत करने के लिए उनकी विलपावर को बढ़ाने के लिए एक तरीका निकाला गया अब एका मीटिंग्स जहां पर भी होती थी वहां पर एक गड़ा खोदा जाता था उसमें पानी भरा जाता था और लोगों को बुला जाता था कि आप इसको गंगा जी मानके इसमें डुपकी लगा दो इन मीटिंग्स में पंडिजी बुलाए जाते थे लोगों से डुपकी लगवाई जाती थी और बाकाइदा पूरे मंत्रों वंत्रों का जाप होता था लोगों को कस्में खिलाई जाती थी कि अब कुछ भी हो जाए recorded rent से ज्यादे rent नहीं दूँगा जमीनों से भगाए जाएगा तो भागूँगा नहीं किसी भी pressure में आके काम नहीं करूँगा गुंडे और बदमाशों को मदद नहीं करूँगा और पंचायत का फैसला मेरे लिए आखरी फैसला होगा एका मूवमेंट में ये टेक्निक काम कर गई एका मूवमेंट में जाना गई बट नॉन कॉपरेशन और खिलावत मूवमेंट के चलते कॉंग्रेस का ध्यान जो है और एका मूवमेंट से थोड़ा सा हट गया था और यही वो समय था जब मदारी पासी ने लोगों की बीच अपनी जगा बना ली लोग उसे ही नेता मानने लगे और इस मूवमेंट में छोटे मोटे जमीनदार भी जुड़ गए और मदारी पासी ने इस मूवमेंट को वालेंस के रास्ते पे धकील दिया जमीनदारों और तालूगदारों की पिटाई की गई उन्हें कई दिन तक घरों में बंद कर दिया गया ऐसी बहुत सारी वालेंट एक्टिविटीज होने लगी ये वो समय था जब तालूगदार भी मदारी पासी के नाम से दहशत खाते थे गांधी जी को जब ये पता चला कि एका मूवमेंट वोलेंट हो गया है तो गांधी जी ने तुरंत कॉंग्रेस को एका मूवमेंट से अलग कर दिया और फिर बिटिस इस इंडिया कंपनी को ज़्यादा समय नहीं लगा इस मूवमेंट को खतम करने में मार्च 1922 में ये मूवमेंट पूरी तरह से खतम था हलो फिर्ट्स आज की वीडियो में हम लोग डीटेल में डिसकस करेंगे modern history का एक बहुत ही important topic जिसका नाम है बाडोली सत्यागरे जो हुआ था 1928 में ये देखें ये है बाडोली की location बाडोली थालू का सूरड डिस्टिक का पार्ट है जो कि आज की डेट में गुजरात में है बट उस समय में ये Bombay presidency का पार्ट हुआ करता था British government हर 30 साल के बाद land का assessment करवाती थी और उस land assessment के बेस पर ये तैह होता था कि किसी भी जगया के land revenue में कितनी बढ़ोतरी होनी चाहिए तो पिछला land assessment 1896 में हुआ था और 30 साल पूरे होने वाले थे और इसलिए फिर से land assessment की ज़रोत थी और ये जमेदारी दी गई MS Jackar को जो कि उस समय सूरत के deputy collector थे Jackar को इस तरह की काम का कोई भी experience नहीं था उन्होंने बाडोली तालुका में जाकर लोगों से बात करना, सर्वे करने की बजाए British document में लिखी हुई जानकारी के अधार पर अपनी report तयार कर दी और land revenue को 30% हाई करने की recommendation दी इस पर बाडोली के जो लोग थे उन्होंने प्रोटेस्ट करना शुरू कर दिया बट government उनकी बात ही नहीं सुन रही थी तो वो अपनी परिशानी लेकर Congress के पास पहुँचे Congress ने इसके लिए बाडोली inquiry committee बनाई ताकि ये जाना जा सके कि क्या वाकई land revenue को 30% तक बढ़ाया जाना चाहिए बाडोली inquiry committee ने बाडोली के गाउं गाउं में जाकर सर्वे किया और सभी data के आधार पर ये तैक किया कि government जो 30% revenue hike करने की बाद कर रही है वो बिलकुल नाजायस है और फिर बाडोली के लोगों की मांग पर सदार वल्लबाय पटेल बाडोली पहुचे उन्हें पता था कि ये जो आम लोग है ये movement की शुरुआत में तो बहुत excited रहते हैं बट जब पुलीस का repression शुरू होता है तो ज्यादे दिन तक साथ नहीं रह पाते और धीरे धीरे इनकी भेड जो है वो गायब होने लग जाती है या फिर ये लोग हिंसा पे उतर आते हैं चोरी-चोरा में भी यह हुआ था जब पुलीस ने repressive measures यूज़ करना शुरू किया तो प्रिदर्शन कारियों ने आगी बढ़कर पुलीस स्टेशन में आग लगा दी जिसकी वज़ासे गांधी जी को non-corporation movement वापस लेना पड़ा इसके लिए वल्लभाई पटेल ने एक रास्ता निकाला और 1928 के जन्वरी महिने में शुरू हो गया बाडूली सत्याग्रह इन सत्याग्रियों के मांगी थी कि government एक independent tribunal बनाए जो कि ये जाच करे कि land revenue वाकी में बढ़ना चाहिए ये नहीं और अगर बढ़ना चाहिए तो कितना बढ़ना चाहिए इस movement में women भी बहुत ही बड़ी मात्रा में सामने आई और इस movement के दोरान एक meeting में बाडूली की एक महिला ने वल्लभाई पटेल को चिल्ला कर कहा तुम हमारे सरदार हो और इस तरह बाडूली सत्याग्रे ने वल्लभाई पटेल को सरदार वल्लभाई पटेल बना दिया वल्लभाई पटेल ने इस movement को बिल्कुल military की तरज पर और उगनाईस किया पूरी की पूरी बाडूली तालुका में उन्होंने तेरह छाबनिया लगाई इसके लावा वल्लभाई पटेल ने इस movement के दोरान बाडूली सत्याग्रे पत्री का भी शुरू की ताकि ना सिर्फ बाडूली बलकि बाडूली के बाहर भी लोग बाडूली के बारे में जाने और बाडूली के issues से aware रहे वल्लभाई ने एक intelligence wing भी बनाया था जिसका काम था कि वो गाउवालों पर नज़र रखें कहीं वो अपनी कसम तो नहीं तोड़ रहे हैं लेंड रेवेन्यू पे करने तो नहीं जा रहे हैं क्योंकि वल्लभाई के सीधी सीधे निदेश थी कि अगर आपने कसम खाई है और इस movement से जुड़े हुए हो तो अगर आप इस कसम को तोड़ते हो आपको social boycott किया जाएगा बारडोली अंदोलन के समर्थन में के मुंची और लाल जी नारंजी ने बॉंबे legislative council से भी resign कर दिया बट अब बारी थी government की इस movement को दबाने के लिए government ने मार पीट करना शुरू किया जमीनों को जब्त करना शुरू किया इतना ही नहीं पुलिस वाले जो थे वो घरों पर आते थे और पालतू जानवार जैसे की बहस बकरी और गाए भी लेकर चले जाते थे गाउवलों को obviously इससे बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही थी बट बारडोली के लोगों ने फिर भी non-violent रहते हुए इस movement को continue करते रहे और फिर August 1928 तक तो ऐसी इस्तिति आ गई थी कि British authorities और सत्याग्रेयों के बीच में tension इतनी ज़्यादा बढ़ गई थी कि ऐसा माना जा रहा था कि पुलिस किसी भी वक्त वल्लब भाई को गिरफतार कर सकती है और ये तो तैह था कि अगर वल्लब भाई को आरेस किया जाता है तो movement जो है वो leaderless हो जाएगा दिशाहीन हो जाएगा इसके लिए 2 August 1928 को गांधी जी भी बार्डोली पहुँच गए अब government की यहाँ पर हलत खराब होने शुरू हो गई क्योंकि लोगों को मारा जा रहा था पीटा जा रहा था उनकी land confiscate की जा रही थी उनके kettles को confiscate किया जा रहा था लेकिन फिर भी लोग non-volent थे अब उनके बाज एक option था कि वो वल्लब भाई को गिरफतार कर ले उपर से गांधी जी वहाँ पर पहुच गए अब इस्तिती यह हो गई कि government को यह समझी नहीं आ रहा था कि इस movement से कैसे निप्टा जाए और इसलिए अंत में उन्हें बाडोली सत्याग्रहियों की demand को मानते हुए एक independent tribunal set करना पड़ा Maxwell Broomfield के नितरुत में अब यह जो Maxwell और Broomfield थे इन्होंने गांगां घूम कर किसानों से बात की और दूसे documents और दस्तावेजों के base पर finally decide किया कि जो land revenue है वो 30% नहीं बलकि 6% ही बढ़ाया जाना चाहिए और इस तरह land revenue hike 30% से घटा कर मात्र 6.03 ही बढ़ाया गया यह सदार पटेल और बाडोली सत्याग्रहियों के लिए एक बड़ी जीत साबित हुई बाडोली सत्याग्रह की जीत अपने आप में एक बहुत ही historic जीत है क्योंकि इससे पहले जब non-corporation movement को बंद कर दिया गया था तो लोगों का विश्वास जो है वो गांधी जी के सत्याग्रह वाले concept पे से हिलने लग गया था अब यहाँ पर जो यह जीत हुई है सत्याग्रह की इससे यह बात साबित हो गई कि जो तरीका है वो यही है जिससे आपको आजादी मिलेगी तो यह था बाडोली सत्याग्रह बुक्स्तवा चैनल पर हिस्ट्री और इंडियन पॉलिटी के बहुत सारे वीडियोज अविलेबल हैं आप उनको भी देख सकते हैं